तो आज का हमारा टॉपिक है भारतिय सम्विधान में हिंदी का स्थान यानि कि भारतिय सम्विधान में हिंदी कहां पे है क्या स्थान उसको मिला हुआ है वो आजम यहां पे जानने वाले हैं इससे पहले यानि कि पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था हिंदी भासा के सम्विधानिक विकास के बारे में जहां पे हमने जाना था राज भासा के बारे में मात्रवासा दिवस कब मनाय जाता है क्यों मनाय जाता है उसके बाद हमने बढ़ा था पत्रकारिता दिवस के बारे में और वो कब मनाय जाता है और क्यों उसको मनाय जाता है ठीक है? तो आज हम उसी के आगे बढ़ेंगे और आज हम जानने वाले हैं सम्विधान में हिंदी के बारे में ठीक है तो हिंदी जो है वो भारतिय सम्विधान में कहां पर है तो सारा आज हम उसकी फुल डिटेल यहां पर जानने वाले हैं ठीक है तो बात करें भारतिय सम्विधान में हिंदी की तो भारतिय सम्विधान के बारे में आपको कुछ इतने भाग हैं, तो 22 भाग हैं, ठीक है, और आपसे पूछे कि भारत्य समीधान में टोटल अनुसूचियां कितनी हैं, ठीक है, तो हमारे भारत्य समीधान में टोटल 12 अनुसूचियां हैं, कितनी अनुसूचियां हैं, टोटल 12 अनुसूचियां हैं, या जिनको हम विशाई भी कहते हैं, ठीक हो गया, ये तो हमको बता चली गया, ठीक है, उसके बाद टोटल 22 भाग तो हैं हमारे पास, लेकिन यहाँ पे जो भाग 17 है हमारा, भाग 17 जो है उसमें राज भाशा का वर्णन है, किसका? राज भाशा का वर्णन है, और ये है आपका अनुच्छेत 343 से लेके कहां तक है? 351 तक, 343 से 351 तक, ठीक है? भाग 17 में किसका वर्णन है? राज भाशा का वर्णन है, ठीक है? और ये अनुच्छेत 343 से लेके 351 तक है, और वहीं बात करें हम 12 अनुच्छिया हैं टोटल और आठवी अनुसूची की अगर हम बात करें, भारतिय समिधान की आठवी अनुसूची जो है उसमें क्या है? आठवी अनुसूची में क्या है? 22 भाशाओं का वर्णन है किया है 22 भाषाओं का vard GORDON, ठीक है, तो कौन-कौनसी Sind ये 22 भासाओं हैं भारत्य स्वामिदान में, उन 22 की 22 भासाओं को हम जानने वाले हैं, साथ ही हम ये जानेंगे कि कौन सी भासाओं बाद में add करी गई थी, कौन सी पहले से ही थी, सारा कुछ हम यहाँ पे जानने वाले हैं तो आठी वनसुची की बात हम बात में करेंगे पहले हम बात करेंगे किसकी भाग सत्रकी जिसमें राजबासा का वर्णन है जो है आपका आर्टिकल 343 से 351 तक ठीक है तो इन सारे अनुच्छेदों को हम आज यहाँ पे उजागर करने वाले हैं कि 43 में क्या है, 44 में क्या है 45 में क्या है, 46 में क्या है तो 351 तक सारे अनुच्छेदों कि हम यहाँ पे बात करने वाले हैं तो कुछ भी हम यहाँ पे नहीं छोड़ेंगे क्योंकि question कहीं से भी बन सकता है ठीक है, तो जो ये अनुसूचिया या विशय है आट वी अनुसूची उसके बारे में हम बाध में बात करेंगे ठीक है, तो इसको मैं साफ कर लेता हूँ तो उस से पहले बता दूं कि टोटल कितने अनुसूचीया अब बारा आठी अनुसूची में बाइस भासाओं का वर्णन है ठीक है कभी कभी जो बाइस भासाओं का वर्णन किस अनुसूची में है ठीक है तो कभी कभी जो बाइस भासाओं है उनमसे कई भासाओं दे देगा और एक भासा ऐसी देगा जो बाइस भासाओं में सामिल नह इसलिए आपको 22 की 22 भासाई याद होनी चाहिए ठीक है तो हम किसकी बात कर रहे हैं भाग सत्रा राजबाशा की ठीक है तो सारे अनुचित हम यहाँ पर जानेंगे तो सारे अनुचित को जानने से बेले जो अनुचित 343 लेके 251 तक है इनको हम जरा पार्स में डिवाइट कर रहे हैं किसकी राज भासा की जो है किसमे भाग सत्रम है जैसा कि लिखा हुआ है सामने आपके ठीक है तो इसको हम डिवाइट कर रहे हैं सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे संग की राजभासा संग की राजभासा और ये इसमें हम जो आर्टिकल पढ़ेंगी वो पढ़ेंगी अनुचे 343 को और 344 को यानि कि संग की जो राजभासा है यानि कि केंद सरकार की जो राजभासा है उसका सारा वर्णन अनुचे 343 और 344 में है ठीक है उसके बाद आगे बढ़े एक और part कर लेते हैं इसमें हम बढ़ेंगे राज की राज भाशा या भाशा कहे लिजे राज जी की राज भाशा या भाशा और उसमें आते हैं अनुछेत 345 से लेकी आता है 347 तक ठीक है उसके बाद थर्ट इसका पार्ट जिसमें हम पढ़ेंगे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में प्रयुक्त होने वाली भासा के बारे में ठीक है और इसमें हम पढ़ेंगे अनुछेत 348 को और 304 को ठीक है फिर इसका लास्ट एक और पार्ट कर देते हैं जहांपे है आपका हिंदी भासा के समिधानिक विकास के बारे में ठीक है हिंदी भासा के समिधन नहीं हिंदी भासा के विकास के निर्देश विकास के निर्देश के बारे में ठीक है हिंदी भासा के विकास के निर्देश और इसमें पढ़ेंगे हम अनुछेत 350 को और 351 को ठीक है तो अगर साइड में नहीं दिख रहा हो तो जो मैं बोल रहा हूँ वो आप समझ दीजेगा ठीक है तो जो राजभाशा है भाग सत्र है ठीक है इन अनुच्छे दों को हमने कुछ पार्ट्स में डिवाइट के लिए और हाई कोड और सुप्रीम कोड में परिक्त होने वाली भाशाओं का वर्णन अनुच्छे 348 से लेके 348 में है और वहीं हिंदी भाशा के विकास के जो निर्देश दिए गए है वो अनुच्छे 350 और 51 में उनका वर्णन किया हुआ है अब एक एक करके सारे अनुच्छेदों को हम यहाँ पर देखने वाले हैं तो सुरू करते हैं और सबसे पहले उद्गाटन करते हैं किस से अनुच्छे 343 से अनुच्छे 343 की हम सबसे पहले यहाँ पर बात करने वाले हैं यानि कि हम सबसे पहले इसकी बात करेगे और बार ये examo में पूछा जाएगा ठीक है तो अनुचे 343 के तहएत हिंदी हमारी क्या है राज भाषा है ठीक है हिंदी हमारी क्या है राज भाषा ती बार बोल चुका हूँ आप तो रड गया हुआ दिमार में ठीक है उसके बाद जो हमारी लिपी है वो क्या है देव नाग गरी लिपी देवनागरी लिपी है ठीक है और बात करें अंकों के रूप की या अंकों का स्वरूप के लिए या अंकों का रूप के लिए तो कैसा है रोमन है ठीक है तो अनुचे 343 के तहएत हिंदी हमारी राज भाषा है लिपी हमारी देवनारिक है और अंकों का जो रू पढ़ चुके हैं कि कब का से देवरागी लिपी निकली है कैसे उसका विकास हुआ है विशेष्टाएं क्या है हानिया क्या है सब कुछ हम पढ़ चुके हैं तो अगर आपने वीडियो नहीं देखिए तो जल्दी जाके देख लिजिए डिस्क्रिप्शन में वीडियो उसका लिंक दिया हुआ है ठीक है तो अंकों का रूप रोमन ठीक है यह आप पहली बार यहां पर देख रहे हैं तो इसको मैं समझा देता हूं कि अंकों का रूप रोमन कैसे हैं ठीक है तो आप कभी भी देखते हैं कि सरकार के दौरा कोई भी विज्यप्ति या किसे भी जौब क आप देखते हैं कि वहाँ पे अगर नमबरों का यूज करना हो ठीक है तो वहाँ पे नमबर कैसे लिखे होते हैं इस तरह से लिखे होते हैं 1 2 3 4 5 ऐसे लिखे होते हैं ठीक है अगर हम बात करें हिंदी के अंगों की या देवनागरी की जो अंग हैं वो कैसे होते हैं एक उसम वाले जो सब्द है या जो अंक है ये आपको वहाँ पे देखने को नहीं मिलते हैं ठीक है आपको कौन से वाले मिलते हैं ये वाले मिलते हैं रोमन वादे ठीक है तो इसलिए हम कह रहे हैं कि अंकों का रूप कैसा है रोमन है ठीक है तो अंकों का रूप रोमन इसलिए है क्यो इसको सम्मिधान में इसको क्या है यहाँ पे इसको सम्मिधान में इसका प्रावधान है कि रोमन में ही जो अंक है वो वहाँ पे पबिश किये जाए यह रोमन में अंकों को लिखा जाएगा ठीक है किसके दहत अनुचे 343 के तहर ठीक है तो question आज तक पूछा तो नहीं गया है कभी पूछ ले तो आपको पदा होना चाहिए कि अंकों का स्वरूप कैसा है रोमन है ठीक है तो यह तो होगा अनुचे 343 अब अगली बात कर देते हैं इसी में 344 की अनुचे 344 आर्टिकल 3-4 थरीकियां में बात कर लेते हैं के लिए सम्मेधानिक सम्मेधानिक आयोक एवं समिती ठीक है तो राजभासा के लिए सम्मेधानिक आयोक एवं समिती ठीक है यह किसमे है अनुचे 344 में यानि कि अगर राश्टपदी को राजभासा के सम्मन्द में ठीक है कोई अगर साहिता चीए ये कोई सुझाव चीए तो उसके लिए क्या बनाएगे हैं ये आयोक ऐवम समीति का यहां पर गठन किया गिया है ठीक है तो बात कर लेते हैं आयोक ऐवम समीति का तो सबसे बहले हम बात करते हैं राज भासा आयोक की राज भासा आयोग ठीक है तो सबसे पहले राज भासा का आयोग जो बना था वो बना था आपका 1905 में ठीक है और यह स्ताबित किया गया था यह राज भासा आयोग का स्वरवतम गठन किसके द्वारा किया गया तो गठन किया गया था डॉक्टर राजेंदर परसाद के द्वारा स्वारव पर्थम राजभासा आयोका गठन किया गया था कब 1905 में अगर पूछ ले कि उस समय इसके अध्यक्स कौन रहे थे अध्यक्स रहे थे आपके बी जी खेर ठीक है तो स्वारव पर्थम राजभासा आयोका गठन कब हुआ था 1905 में हुआ था किस ने गठित किया था डॉक्टर राजेंदर परसाद ने गठन किया था अगर पूछ ले कि अध्यक्स कौन थे तो अध्यक्स थे आपके बीजी खेर यानि कि बाल गंगादर खेर अगर सदस से पूछ ले किते समें सदस से होते हैं तो सदस्यों की अगर हम बात करें तो इसमें होते हैं टोटल 30 प्लस 1 यानि कि 30 तो सदस से और 1 कौन सा यह अध्यक्स ठीक है यानि कि टोटल मालनो 31 सदस से होते हैं ठीक है तो ये थो था राजभासा आयोग उसके बाद राजभासा आयोग के बाद यहाँ पर समीति का भी गठन किया गया तो समीति को मैं यहाँ पर लिख देता हूँ राजभासा समीति राजभासा के लिए जो समीति बनी थी उसकी बात हो रही है ठीक है तो सरवर्थम राजभासा के लिए जो सम्मीती का गठन हुआ था 1957 में और उसके अध्यक्ष जो थे वहाँ पे अध्यक्ष थे आपके पंडित गोबिंद बलव पंत जी ठीक है और अगर पूछले इसमें सदस्य कितना होते हैं राजभासा सम्मीती के तो सदस्य के संक्या समें 30 होती है जिसमें से आपके 10 सदस्य जो होते हैं लोक सभागे और यहाँ पे 20 सदस्य होते हैं आपके राज्य सभागे राज्य सभा के ठीक है तो आर्टिकल 3433 में क्या है अनुची 344 में है राजभासा के लिए सम्मेधानिक आयोगयम समिति का गठन ठीक है तो स्वरब राजभासा आयोग का गठन हुआ था 1905 में ठीक है डॉक्टर राजिन परसाद में इसका गठन करा था अध्यक्स कौन थी ब ठीक है 30 सदस्य एक अध्यक्स ठीक है राज्भासा समिति बने थी सबसे पहले स्बसे पहले 1957 में अध्यक्स कौन थे मैं पंडित गोविद नभल नभ रपन जी और सदस्य बूच ले कितने होते हैं भाशा की ठीक है तो जगए है नहीं तो इसलिए इसको हम साफ कर लेते हैं ठीक है तो एक बाद आप देख लीजिए सही से उसके बाद मैं इसको रफ कर देता हूँ ठीक है अब बात करेंगे अनुचे 345 अनुचे 346 और अनुचे 345 की ठीक है तो अनुचे 345 में क्या है अगर आप बता दें तो महरबानी नहीं बताएं तो हमीं बता देते हैं ठीक है तो अनुचे 345 अर्टिकल 345 अनुचे 345 में क्या है अगर आप पूछ ले कि अनुचे 345 के तहट किसका वर्डन है या क्या वर्डनी थे अनुचे 345 में ठीक है तो राज्यों में कौन सी राज भासा है या भासा है इसका वर्डन किसमें अनुचे 345 में है उसके बात बात करते हैं अनुचे 346 की तो अनुचे 346 में क्या है तो अनुचे 346 में है एक राज से दूसरे राज एक राज से संग के बीच सम्वात या वारतल आप कह दो सम्वात की भाषा ठीक है यानि कि अगर एक राज जी को किसी दूसरे राज जी के साथ वारतलाप करना हो तो कौन सी भासा वो इस्तमाल करे या एक राज जी को केंद सरकार के साथ वारतलाप करना हो सम्वात करना हो तो वो कौन सी भासा का परियोग करेगा तो इसका सब कुछ जो वन्नित है वो किसमें है अनुचे 346 में ठीक है अब बात करते हैं अनुचे 347 की अनुचे 347 तो अनुचे 347 में है कि किसी राज के किसी राज के एक जन संख्या किसी राज के एक जन संख्या समूह के द्वारा बोले जाने वाली भासा के सम्मन्द में प्रावधान ठीक है इसका मतलब क्या हुआ अनुचे 347 में है किसी राज के एक जन संख्या समूह द्वारा बोले जाने वाली भासा के सम्मन्द में प्रावधान ठीक है यानि कि कोई एक राज है जहाँ पे अधिक जन संख्या है कहीं पे तो वहां के जो लोग हैं वो किसी एक भासा को बहुत ज्यादा बोलते हैं तो उस भासा के संबन्ध में प्रावधान यानि कि उसको उस भासा को कैसे विक्षित किया जाए या उसको कैसे दरजय दिया जाए तो उसके संबन्ध में प्रावधान किसमें है अनुचे 347 में ठीक है तो ये भी हमारा complete हो गया राज जी की राज भासा तो 345 में क्या है कि राज जी की राज भासा या भासा के संबंद में अनुचे 346 में है कि एक राज जी से दुसरे राज जी या एक राज जी से संग के भी समवात की भासा या वारतलाप की भाहसा क्या होगी ठीक है उसके बाद हमचे 347 में किसी राजी के एक जनसे के असमूद वारा बोले जाने वाली भाहसा के संबंद में प्रावधार्ण ठीक हो गया ये भी देख लिए ये भी देख लिए आप बात करेंगे किसकी बात करेंगे इसकी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में प्रिक्त होने वाली भाहसा की ठीक है तो इसको भी हम साफ कर लेते हैं क्योंकि हमने ये भी जान लिया है ठीक है तो साफ मैं इसको कर लेता हूँ अब हम किसकी बात कर रहे हैं अनुचे 348 की तो अनुचे 348 में क्या है उसकी हम बात अब करते हैं ठीक है तो अनुचे 348 ठीक है तो अनुचे 348 में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में मैं अधिनियम अधिनियम और विध्यक अधिनियम और विध्यक में प्रयोग होने वाली भासा होने वाली भासा यानि कि अगर आपको सुम्रीम कोर्ट में कोई अधिनियम उसने पारित करना है या कोई विध्यक उसने जारी करना है तो उसको आप किस भासा में दे सकते हैं ये है अनुचे 348 में ठीक है Supreme Code और High Code में अधिनियम और विध्यक में परियोग होने वाली भासा ठीक है फिर बात करेंगे अनुचे 349 349 तो 349 में है भासा के सम्मंद में नियम एवं प्रावधान भासा के सम्मंद में नियम एवं प्रावधान तो कोई भासा है अगर उसमें कोई नियम हमको बनाने है या उसमें कोई चेंजस हमको करना है तो हम किस के तायत कर सकते हैं अनुचे 349 के तायद, आर्टिकल 349 के तायद, ठीक है, तो ये भी हमने देख लिया, अब हम बात करेंगे इसकी, किसकी हिंदी भासा के विकास के निर्देश जो दिये गए है, ठीक है, तो इनको हम इसी के नीचे लिख देते हैं, यहाँ पे आ जाएगा, तो अनुचे 349 हो निवारण के लिए भाषा, शिकायत निवारण के लिए भाषा, यहाँ कि शिकायत का निवारण किस भाषा में होना चीए, ठीक है, राज्यों में या संगों में, कहाई पे भी, तो उसका वर्णन किसम है, अनुचे 350 में है, ठीक है, अब बात करते हैं किसकी, अनुचे 351 क टो अनुचे 350 के दो और पार्ट है उनकी बात भी हम कर लेते हैं 350 का को या 350 का खौ तो पार्ट को हम यही पर बता देता हूँ तो अनुचे जो 50 है उसका को में क्या है या आप इसको a कह लिजे या one कह लिजे आप कुछ भी कह सकते हैं फिर है अनुचे 350 का ख ठीक है या एक बी कर लिजिए या दो कर लिजिए कुछ भी कर लिजिए ठीक है आपकी मर्जी है ठीक है तो अनुचे 350 के कौमें क्या वर्णित है पूछा गया है कहीं बार ठीक है यानिकी प्रात्मिक विश्टरबर जो बच्चा है वो शिक्षा कैसे लेगा अपनी मात्र भासा में मात्र भासा में शिक्षा ठीक है अनुचे 50 के ख में है इसमें है भाषाई अल्प संख्यकों के लिए विशेश पदा धिकारी थीक है तो अनुचे 350 में है सिकायद निवारन के लिए भासा 350 के काव में है प्रात्मिक इस्तर पर मात्र भासा में शिक्षा अनुचे 350 के ख में है भासाई अल्प संख्यकों के लिए विशेश पदा धिकारी थीक है तो अब हमका हमारा बचा हुआ है लाश अनुचे कौन सा अनुचे 351 तो अब हम इसके बारे में बात कर लेते हैं तो अनुचे 350 में क्या है इसमें कहां गया है हिंदी के विकास के निर्देश ठीक है तो हिंदी का विकास कैसे हो क्या करना चाहिए सारे वर्णन किसमें है अनुचे 351 थीक है तो ये हो गए हमारे सारे के सारे अनुचे 343 से लेके 351 थीक है ये अनुचे आपको कंठस्त याद होने चाहिए तीक है आपके दिमाग में बैठ जाने चाहिए मन में बैठ जाने चाहिए कौश्चन कई सभी पूछ ले कौन सा भाग 17 से तो आपको वह अनुचेत पता होना जहीं ठीक है तो यह तो आपको याद करने करनेश के बाद दो और अनुचेत आपको याद करने हैं जो हैं इंपोडेंट है बाहसा इसे संबंदित हैं तो वह दो अनुचेद में लिख देता हूँ, यहाँ पर, कौन-कौन से, एक तो आपको याद करना है, अनुचेद 120, और एक आपको ध्यान रखना है, अनुचेद 210, ठीकर दो अनुचेद याद रखने हैं, अनुचेद 120 में है, संसद में परियोग होने वाली भाषा, और अनुचेद 210 में है, विधान मंडल में, प्रियोग होने वाली भाषा, प्रियोग होने वाली भाषा, तो यह दो आपके लिए बोनस हैं, इनको याद करिए, इनसे भी कौशन बन सकते हैं, और बने भी हैं कहीं बार, पूछे गया हैं, अनुचेद 120 पहले पूछा गया है, तो यह हो गया, क्या भाषा 17, ठीक है, अगली वीडियो में हम बात करेंगे किसकी, अनुचेद 8 की 22 भासाओं की, ठीक है, तो पहले हम इसको एक बार क्या कर लेते हैं, इसका रिवाइस कर लेते हैं, ठीक है, जिससे की हम इसको भूले तो जैसे मैंने कहा कि भारती समिदान में हिंदी का इस्तान, टोटल बात करें, भारती समिदान में 22 भाग हैं, ठीक है, और आठीवे नुचेद 12 भासा का बंडन है, और वहीं भाग 17 में राज़भासा का बंडन है, जो की है अनुचे 343 से लेके 351 तक, ठीक है, तो यह करक सारे अनुचूद देख लेते हैं, तो 343 में क्या है, 343 में हिंदी मारी राजबसा है, लिपी देवनारिक है, और अंकू का सुरूप कैसा है, रोमन है, ठीक है, उसके बाद 344 की बात करें, समिदानिक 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 आयोग का गठन किया गया है, ठीक है, अब से पूछें तो 30 प्लस 1, यानि कि 31 होंगे टोटल, समिदानिक इगर बात कर ले, तो पूछ ले कि समिदानिक का गठन कब वह पहली राजबासा समिदानिक आयोग का गठन तो 1967 में हुआ था, पूछ ले अध्यक्स कौन थे, तो अध्यक्स पंडित गोविन दवल्लपन से दूसरे राज या दूसरे राज से केंद सरकार के बीच वारतल आपकी भासा फिर पूछले 43 हो गया 44 45 हो गया 47 में है कि किसी किसी राजी की एक जनसंख्या सम्मू द्वारा बोले जानी वाली भासा के संबन्द में प्रावदान ठीक है यानि कि कोई एक राजी है वहाँ भ बड़ी जनसंख्या किसी एक भासा को बोलती है तो उस भासा का विकास कैसे हो उसके संबन्द में प्रावदान है जिसमें अनुचे 347 में ठीक है पर 348 सुप्रीम को और हाई कोड में विदेक और अधिनियम में प्रियोगोनी वाली भासा उडणचास में क्या है भासा के सं 350 के कव में है कि मातर भासा जोगी वो प्रात्मिक स्तरबड जो शिक्षा मिलेगी वो मातर भासा में मिलेगी 350 का खौव पूछले तो भासाई अलपसंख्यों के लिए विशेश पदादिकारी उसके बाद 351 हिंदी के विकास के निर्देश इसमें दिये कोई है फिर दो हमने यहाँ पर याद कर लिये हैं आब हम बूलेंगे नहीं बिल्कुल भी ठीक है तो क्लास को यहें पर समाप करेंगे अगली वीडियो हम बात करेंगे आठ भी अनुसुची की सारे की सारी भासाईं देखेंगे 22 की 22 भासाईं कौन सी है कौन सी पहले एड करेंगी थी कि सम करिए सब्सक्राइब करिए चैनल को अगर आप दोस्तों कर रहे हैं त्यारी पुलिस बढ़ती इल्टी की या प्रवक्ता की या ऐसे किसी भी एक्जाम की जिसमें हिंदी पूछी जाती है ठीक है तो आपके लिए दोस्तों ये चैनल काफी फाइदेवन साबित होने वाला है इस चैनल की हिंदी को आपने देख लिया तो उसके बाद आपको ना ही कोचिंग संटर जाने की जरुवत है ना ही दोस्तों किसी भी बुक को पढ़ने की जरुवत है ठीक है तो सारा स्लेबस हमें आपे कबर करेंगे ठीक है तो यहाँ पे हमारी जो हिंदी है हिंदी का जो म हो चुका है एक दो दिन बाद हम शुरू करेंगे क्या वर्ण माला ठीक है एक ही और टॉपिक हमारा बचा हुआ है आट इवन उसुची उसको हम पढ़ेंगे उसके बाद हम वर्ण माला सुरू कर देंगे ठीक है तो वर्ण माला से काफी question पूछी जाते हैं कोई भी exam आप ले